कि नमस्कार दोस्तों स्वागत आपका रैविट फैमली के नेक्स्ट फूडियो में इसमें आपको बताने वाला हूं वॉयड स्विप के बारे में तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं यह है आपका सॉलिड स्विप अगर आपको स्विप करना है तो यह है आपका वॉयड अगर आपको cutting करके स्वीप करता है तो उसके लिए मामनों मेरे पास यह profile है मैंने वोईड स्वीप पे क्लिक किया क्लिक करने के बाद वही option है sketch path और big path आप sketch कर सकते हो या फिर अगर आपके पास already एक path है तो आप उसे pick कर सकते हो को मामने by कि आ और मैंने इन फिक किया और और इन वहां से select करने के बाद finish कारने के बाद मिरे एडिट करना है तो दुबारह में एंधी में took profile जा के मैंने一起 profile किया अभ यहाँ पर मिरको profile को एडिट करना थे मैं इसे लेके गए detective और यहाँ पे मैं कोई भी एक profile क्रेट करूंगा profile मेरे box मेरा rectangular भी रगना circular भी हो सकता है अभना नहीं मालो मैंने प्रोफाइल यहाँ पर इसको मैं हटा देना चाहता हूं तो उसके लिए मैं इसको मैं यहां से पहले कट कर देता हूं इसको यहा है कि इसको यहां से जोईन तो गloron पौरे ऊसकें यहां वाला आपका बहर भी आपकता है जिया और घच्ना पार होसकता है अगर यहां च्राइद भी कर सकता हूंए इसको मैं एसको इसको उआप नहीं पड़ेंगा विपोज वह बाहर से अगर मैं अब इसे finish करता हूं और एक बार और इसे finish करता हूं यहांसे तो तेखों इस type में वह आपकी cutting को यहां पी अैसे करके cutting को आपके करते हैं clear दोस्टों कर द wilderness को इस type में आपने profile बनाया था इस time में आप cutting कर सकते हैं जैसे आपको कोई भी designing देनी है किसी भी product पे किसी भी object पे तो इस time में आप family की help यहां से ले सकते हैं आपको door create कर रहे हो window create कर रहे हो कोई table create कर रहे हो आपको boundary पे यह सब चीजे चाहिए तो आप word extrusion word sweep की help ले सकते हैं तो यह था आपका word sweep तो thank you so much दोस्तों वीडियो देखने के लिए मिलते हैं next वीडियो में जिसमें मैं आपको last बताने वाला हूं word swept blend के बारे में तो thank you so much दोस्तों मिलते हैं next video thank you so much